Guys welcome to my channel make money with Shubham में आपका स्वागत है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं KPIT, ठीक, उसका इसका जो एसएल है उसको ट्रेल करना है गाइस, ठीक, कितना पे करना है ये आपको बताऊंगा। अभी birlasoft के बारे में भी बात करेंगे और दो ठो और ऐसे स्टॉक IT stock है जिसमें अपर सर्किट पे अपर सर्किट लग रहा है गाइस, तो वो कौन सा है, अगर एंट्री मिलेगा गाइस तो एकदम सच में तहलका मच जाएगी, क्योंकि अभी IT sector तूफान चल रहा है ना। मैंने आप प्रीवियस वीडियो देखी, आपको बहुत अच्छा से एक्सप्लेन करके बताया हुआ हूँ गाइस। गाइस अगर चैनल पर नए तो मेक मनी With Shubham को क्या कर दीजिए, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा गाइस, और साइड में आपका नोटिफिकेशन बेल होगा उसे ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा गाइस। आप नीचे देख सकते हैं कि IT sector boom है इसका, है ना, इसमें अच्छा खासा आपको ऐसे लिए सब टेक महिंद्रा का टारगेट भी दिया था जो कि कंप्लीट हो गया है गाइस, है ना। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि दो ठो जो बताया था आपको पेनी स्टॉक था, एक IT stock था, ये भी गाइस चल रहा है, इसमें भी मैंने बताया हुआ हूँ। फिर उसके बाद no birlasoft all time high पाँच परसेंट है ना, ये भी दूसरा स्टॉक था जो birlasoft नहीं था, ये भी सब आप जो लोग देखा होगा गाइस उसको मैंने सच में डीप में बहुत नीचे में ही IT stock का बोला था कि देखिए ये रजिस्टेंस इसको ब्रेक करेगा गाइस। तो चैनल पर है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा गाइस। चलते हैं चार्ट पर। गाइस अगर आप हमारे चैनल पर पहले से जुड़े हुए होंगे तो आपको पता होगा कि यहाँ पर क्या है, रजिस्टेंस है, है ना गाइस, और यहाँ पर क्या है, रजिस्टेंस है। और यहाँ पे आपको मैंने बोला है बार बार शॉर्ट हर एक बार प्रॉफिट कराया है गाइस, सपोर्ट पे आपको बाई करा है, रजिस्टेंस से आपको बार बार बोला है कि उसे शॉर्ट कीजिए, है ना। उसके बाद मैंने आपको ये भी बताया था, आपको ये भी बोला था गाइस कि देखिए यहाँ से ही ना अच्छा खासा टाइम ये ले रहा है, तो ये एक नया सपोर्ट बन रहा है। फिर मैंने इसने हाई बनाया था, उसके बाद बोला था कि अब ये हाई नहीं टिकेगा, है ना, क्योंकि इसे रीटेस्ट करेगा तब अच्छा एंट्री होगा, है ना गाइस। और ये रेजिस्टेंस से ही एंट्री लिया है, है ना। उसको लगता है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ कैंडल ग्रीन है गाइस, है ना। आज नाइनवा जो कैंडल बना है वो क्या बना है, रेड बना है। तो ये रेड है तो इसका मतलब ये डरने की बात इसमें नहीं है, रेड बना है तो अच्छी बात है कि रेड बना है। इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, ये रेड बनने का it means कि कंसोलिडेशन हो रहा है, मतलब कि ऊपर जाने का चांस। देखिए ऊपर गया फिर थोड़ा देर कंसोलिडेशन हुआ, फिर ऊपर जाता है गाइस, है ना। तो यहाँ पे कंसोलिडेशन देखिए यहाँ पे आया था, फिर एक दिन वेट किया, फिर हाई मूव दिया, फिर वेट किया, फिर हाई मूव देगा गाइस। ये है ट्वेंटी ट्वेंटी टू का जनवरी में होगा, है ना गाइस। तो चलते हैं चार्ट पर, कौन सा स्टॉक है, वो कौन सा दो है जिसपे हम birlasoft और KPIT का क्या उसका टारगेट है और एसएल है गाइस। गाइस आप ये देखना जरूर देखिएगा, इस भूलिएगा नहीं इसे देखना, क्योंकि निफ्टी और जो बैंक निफ्टी है गाइस और सेक्टर का पूरा एनालिसिस मैं आपको करके बताऊंगा इन डिटेल, है ना, पूरा डिटेल आपका रहेगा। निफ्टी में तो गाइस गजब, अब इसमें तूफान आने वाला है। इसने एक ऐसा ब्रेकआउट दिया है ना कि ये सत्रह हज़ार तीन सौ को है ना ब्रेक कर दिया है गाइस। इसमें बहुत बढ़िया तूफान आएगा। बैंक निफ्टी में क्या पैटर्न बन रहा है उसके बारे में डिस्कशन करेंगे, फिर सेक्टर में क्या पैटर्न बन रहा है और उसका एनालिसिस जरूर करेंगे गाइस। तो गाइस जो सबसे पहला है वो है ए एस एम टेक्नोलॉजीज़ है। आप डेली टाइम फ्रेम में देख सकते हैं, ये एन एस सी पे नहीं है, ये है बी एस सी पे है गाइस। और ये देखिए एक दिसंबर को कहाँ था, है ना, एक दिसंबर को अगर हम लोग देखें तो ये two hundred seventy five to two hundred fifty पे था। और देखिए आज है ना थर्टी वन दिसंबर, मात्र इकतीस दिन में कहाँ चल गया, सेवन हंड्रेड फिफ्टी के ऊपर ट्रेंड कर रहा है गाइज, है ना। कितना गुना, टू एक्स गुना दे चुका है गाइज, है ना, टू फिफ्टी से दो गुना दे चुका है, है ना। तो पहला इसे लिस्ट में ऐड कीजिए, जब भी आपको डीप मिले इसे बाई करके होल्ड करना। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि सर आ, सर्किट पे सर्किट लग रहा है तो जब नीचे आएगा तो नीचे आएगा, नहीं गाइज, IT sector है, IT sector का धूम है, है ना, तो ये नीचे आने का चांस कम है। अगर हम लोग ज़्यादा नहीं पाँच पहले में बाई करेंगे, है ना, अगर अच्छा मोमेंटम मिलेगा तो फिर दस बाई करेंगे, फिर पच्चीस बाई करेंगे गाइस, है ना, फाइव टेन ट्वेंटी फाइव करके ऐसे ही करेंगे जिसे एक्यूमुलेट करके गाइ करेंगे, ठीक ना गाइस। फिर चलते हैं नेक्स्ट पर गाइस। गाइस ये भी वीडियो आप देखना नहीं भूलिएगा कि न्यू ईयर 2022 में नया आईपीओ से न्यू है ना पोर्टफोलियो बिल्ड कैसे करेंगे, ठीक ना, जिसे हम न्यू मनी कैसे बनाएंगे गाइस। दम पैसा बनाना है न्यू आईपीओ से, मैंने खुद बनाया है और आपको वही स्ट्रैटेजी मैं बताऊंगा गाइस, है ना। हंड्रेड परसेंट प्रॉफिटेबल स्ट्रैटेजी रहेगा, ज़रूर से ज़रूर देखिएगा गाइस। चलते हैं अब birlasoft के चार्ट पर। तो गाइस हम लोग आ गए हैं birlasoft के डेली टाइम फ्रेम के चार्ट पर। हमने आपको यहाँ पर से ही बाई करने को बोला है, है ना। फिर ये हाई तुरा था तो यहाँ पे भी आपको बोला था कि बाई कीजिएगा गाइस। और हम मेरा मेरा प्रीवियस वीडियो अगर आप देखते होंगे तो आपको स्टॉपलॉस बोला हुआ है गाइस कि 525 का स्टॉपलॉस रख लीजिए, है ना। 527 है, 525 क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ये यहाँ से डीप आया था, बाकी यहाँ से बाइंग इतना ज़्यादा था कि देख रहे हैं गाइस क्या ऊपर तक गया है, है ना। आज IT sector भी थोड़ा सा रेड है तो अभी इसमें हल्का सा दो तीन रुपया का, है ना, देख रहे हैं तीन रुपया आज साठ पैसा का, है ना, इसमें भी प्रॉफिट है गाइस, है ना, मतलब कि ऊपर गया है, है ना। तो इसमें एस एल जो है उसको कोई चेंज मत कीजिए, 525 को ही रखने रहिए गाइस। अब चलते हैं KPIT पर।
गाइस KPIT से जाने से पहले आप ये ज़रूर देखिएगा कि अभी देख लो, नहीं तो बाद में पछताना पड़ेगा गाइस, क्योंकि मार्केट खुलने से पहले आपको कैसे पता चलेगा कि कौन सा स्टॉक बाई या शेयर को हमें बाई करना है या सेल करना है गाइस। पूरा लिस्ट है आपके साथ, एफ एन ओ से लेकर सब कुछ गाइस। तो ये वीडियो ज़रूर देखिएगा गाइस। ठीक, चलते हैं KPIT के चार्ट पर। तो गाइज हम लोग आ गए हैं KPIT का डेली टाइम फ्रेम के चार्ट में। आपको मैंने यहीं से बाई कराया, अगर प्रीवियस वीडियो आप लोगों ने देखा होगा तो आप लोगों को पता होगा कि मैंने यहीं से आप लोगों को बाई करवाया था, है ना, क्योंकि ये फर्स्ट सपोर्ट, सेकंड सपोर्ट, ये थर्ड सपोर्ट हमारा बना था, जिसे मैं जिसे बोलते हैं ना कि ट्रिपल बॉटम या ट्रिपल टॉप, है ना, जैसे कि ट्रिपल टॉप उसका ट्रिपल, है ना गाइज, बॉटम, है ना, तो उस, उस, उस पैटर्न पे था, मैंने आपको बोला था। और उसके बाद गाइज आपको एस एस एल जो मैंने प्रीवियस वीडियो देखे होंगे तो उसका एस एल कुछ और होगा। अब इसमें आपको एस एल ये कर लेना है 560 का गाइज, है ना। ये क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि देखिए हमारा ये है रेजिस्टेंस, है ना। अब ये क्या बन गया, पहला सपोर्ट, फिर रेड कैंडल बना दूसरा सपोर्ट, फिर ग्रीन कैंडल यहीं से पुल बैक किया है ना। मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बोला था कि अब ये क्या करेगा, एक पुल बैक करेगा, इस सपोर्ट पे आएगा, resistance act as a support. उसके बाद इसने फिर उड़ान चालू किया गाइस। तो हमारा एस एल 560 का ही रहेगा गाइस। अभी देख रहे हैं 612 पे चल रहा है, है ना गाइस। तो आपको यहीं से तो आप सोच सकते हैं कि कितना से आपको कितना प्रॉफिट में करा चुका हूँ गाइस। चलते हैं सेकंड स्टॉक जो कि नया है, प्लस अभी 500 से कम है गाइस। इसे ज़रूर देखिएगा गाइस कि एक बेस्ट इंडिकेटर आप लोगों के लिए है, है ना। मैंने खुद अभी एक दो दिन से उसमें प्रॉफिट धंगच के बनाया है, है ना। वो कौन सा इंडिकेटर है जिसमें आप बैंक निफ्टी और निफ्टी में बाई सेल कर सकते हैं, है ना। विथ प्रूफ विथ प्रॉफिट आपको दिखाएंगे गाइस। ठीक गाइस, देख सकते हैं कि वो कौन सा है और डेली टाइम फ्रेम में, जिसका नाम है वेरेल्ज IT solution, है ना, वेरेल्ज, वेरेल्ज IT solution. ये आईपीओ से आया है गाइस और अभी इसका हाल फिलहाल में पहला डे लिस्टिंग, दूसरा डे लिस्टिंग, है ना। तो पहला डे ही जिस दिन लिस्टिंग हुआ था उस दिन पूरा ग्रीन कैंडल बना है अच्छा खासा। सेकंड डे भी आज देख सकते हैं अपर सर्किट लग गया गाइस, है ना। तो मैंने एंट्री बना लिया था, आप लोग को मैं दो तीन दिन पहले ही कल का वीडियो में डालने वाला था, बाकी कुछ प्रॉब्लम आ गया था तो जिस कारण से लेट से वीडियो बना है गाइस। अभी भी इसमें है कि ज़्यादा नहीं है, अभी भी 195 ही है, अप्रॉक्स 200 से भी कम है गाइस, है ना। तो IT solution का है, बहुत अच्छा, इसका फंडामेंटल भी मैंने पढ़ा है, पसंद आया इसने। मैंने अपना देख रहे हैं का इसकी पाँच परसेंट का है, है ना, पाँच परसेंट रोज़ ये मूव कर रहा है ना। तो आपका इसमें भी पैसा डबल होगा गाइस। डबल क्या है, two X, three X, four X, यहाँ तक फाइव एक्स आपका हो जाएगा गाइस। चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा गाइस।
चैनल पर नए तो गाइस it's a request कि आप सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा गाइस, क्योंकि मैं एकदम जेन्युइन वीडियो और लॉजिक वाला वीडियो अपलोड करता हूँ गाइस, कि आप लोग को सहूलियत हो, आप लोग को समझ में आए। और यहाँ पे नोटिफिकेशन बेल होगा उसे भी प्रेस कर दीजिएगा गाइस। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस।